दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको इस कार्ड के बारे में कुछ लिमिट दिखाने वाले हैं। अलग अलग हमारे व्यूवर्स जो है कार्ड अप्लाई किए थे और उनको उम्मीद था कि हमको लिमिट हाई मिलेगा। काफ़ी लोगों का लिमिट आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा कि ये जो कार्ड है काफ़ी लोग इसके पीछे इतना भाग रहे हैं कि हमको सिर्फ कार्ड मिल जाए। तो आज इस वीडियो में आप जानेंगे कि लिमिट कितना दिया जा रहा है अभी के टाइम में। आप तो जानते हैं कि मैंने बनाया था वीडियो, काफ़ी लोगों को पंद्रह हज़ार की लिमिट मिली थी, बट कुछ आज इस वीडियो में कुछ यूनिक होने वाला है। तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके सपोर्ट कर देना और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब के बेल आइकन को ऑन कर देना। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको कुछ साइड पे दिखा रहा हूँ कि ये हमारे व्यूवर्स हैं, इस बेचारे को मात्र बारह हज़ार रुपये की लिमिट मिली है। अब सोचिए कि बारह हज़ार रुपये में क्या करेंगे, बट ठीक ठाक है भाई, कार्ड मिल गया तो यूज करेंगे तो हो सकता है एक साल दो साल में लिमिट इंक्रीज कर ही दें। और ये उतने में ही हैप्पी हैं। और मुझे लगता है कि बारह हज़ार लिमिट एक आज के टाइम में अगर एक नॉर्मल सा फ़ोन अगर लेने जाएँ, टच वाले फ़ोन अगर जो है, तो कम से ना कम अगर सिक्स जी बी रैम का अगर फ़ोन लेने जाएँ तो कम से ना कम चौदह से पंद्रह हज़ार का तो आ ही जाएगा। अब यहाँ पे बारह हज़ार में तो फ़िलहाल वैसा फ़ोन तो नहीं आ पाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इनको लिमिट मात्र पंद्रह हज़ार रुपये का मिला है और ये दुखी हैं कि भैया ये पंद्रह हज़ार के लिमिट में क्या करूँगा लेकर। मैं इनको भी यही बातें कहना चाहूँगा कि पंद्रह मिल तो गया ना, यूज करो, टाइम से पेमेंट करो, हो सकता है बैंक आप पे तरस खा के लिमिट इंक्रीज कर दे। अब इसके बाद आप लोग तो दो लोगों का देख चुके हैं, तीसरे लोग का आप लोग देख सकते हैं कि इनकी लिमिट पता है कितना है, पैंतीस हज़ार रुपये है। अब इनका लिमिट पैंतीस हज़ार तो है। अब सोचिए कि ऐसा क्यों, किसी को बारह हज़ार, किसी को दस हज़ार, किसी को पंद्रह हज़ार, किसी को पच्चीस हज़ार, किसी को पैंतीस हज़ार, किसी को तीस हज़ार, किसी को चालीस हज़ार, किसी को पचास हज़ार। वैसे तो अभी के लिए जितने कार्ड अप्रूव हो रहे हैं मात्र पंद्रह से पच्चीस तीस तक की लिमिट मिल रही है। हाई लिमिट का तो जमाना चला गया। दोस्तों देखिए ये है ओनली बैंक का सिस्टम कि बैंक जितना अधिक कस्टमर जुड़ेगा उतना बेनिफिट होगा। समझ रहे हो ना आप लोग मेरी बात को। अगर आप कार्ड आपको मिलेगा तो भाई कुछ लोग का शौक होता है कि मेरे पास Credit card है, मैं यूज करूँगा तो मुझे अच्छा लगेगा। काफ़ी लोग शौक के मारे पैसे जेब में होते हैं, शॉप मॉल में चले जाएंगे तो Credit card दिखाएंगे, भैया स्वाइप करने के लिए है कुछ, बस सामने रख दिया जाएगा, तुरंत ही स्वाइप करेंगे, पेमेंट डेबिट होगा और इसके बाद बिल बन के आएगा तो पेमेंट कर देंगे। कुछ लोग का शौक होता है और कुछ लोग रियल लाइफ में इसको सीरियस लेके यूज करते हैं। बट दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि शौक के मारे इस कार्ड को कभी मत लेना। मैं मना कर रहा हूँ कि शौक के मारे इस कार्ड को मत लेना, शौक में इंसान बर्बाद हो जाता है। अगर आपको ज़रूरत है सच में तो आप इस कार्ड को लेना।
तो यही कारण है कि आज ये बैंक जो है अलग अलग तरीके का जो है व्यवहार कर रहा है, लिमिट के मामले में एकदम कम कर दे रहा है। बट मैं आपको इतना बोलूँगा कि अगर एक कार्ड आपको मिल रहा है, आपको भले से लिमिट पाँच हज़ार मिले तो लेना जरूर। मैं मना इसलिए नहीं कर रहा हूँ, कारण यह है आज इसको लोगे, अगर बैंक की सर्विस या कोई पॉलिसी चेंज होता है तो हंड्रेड परसेंट लिमिट आपकी इंक्रीज होगी। अभी एसबीआई कार्ड में आपने देखा कि काफ़ी लोगों का चुन चुन के जिनकी लिमिट बहुत ज़माने में इंक्रीज नहीं थी, आज उनकी लिमिट इंक्रीज कर दी गई है। काफ़ी लोगों का लिमिट इंक्रीज कर दिया गया, डबल से ट्रिपल कर दिया गया। कोई कार्ड मिले ले लो जरूर। साल में चार से पाँच सौ रुपये जाएंगे आपके ज्वाइनिंग फीस, चार से पाँच सौ रुपये तो आप गुटखा मावा में बर्बाद कर देते हो, थोड़ा से कम कर दो, इसकी ज्वाइनिंग फीस पे कर दो। तो मुझे लगता है कि ये जो बैंक लिमिट दे रहा है, भाई बैंक की पॉलिसी टर्म एंड कंडीशन है, बट इतना है कि आप लोग अप्लाई करते रहो, आपकी लिमिट आज नहीं तो कल इंक्रीज तो जरूर होगी। बट मैं इतना चाहता हूं कि लिमिट इतना कम नहीं देना चाहिए। किसी किसी का आठ सौ सिबिल स्कोर है फिर भी लिमिट कम दिया जा रहा है, सबको एक समान कर दिया गया है। अब आपको बताऊंगा कि अगर आपका कार्ड डिक्लाइन होता है तो कैसे आप अप्रूव करवा सकते हो। अगर आपका कार्ड डिक्लाइन होता है तो इसका एकदम प्लस पॉइंट आपको बताऊंगा। अगर आपको फ्लिपकार्ट ऐप से अप्लाई करने का ऑप्शन आया है तो अगर आपको डिक्लाइन हो गया तो आप किसी दूसरे मोबाइल नंबर से <clears throat> फ्लिपकार्ट अकाउंट बनाइए और उस अकाउंट में आप चेक करेंगे तो आपको अप्लाई करने का ऑप्शन आ जाएगा। अप्लाई कीजिए, आपका अप्रूव हो जाएगा। पता कैसे? क्योंकि यहाँ पे जो आपका नंबर है वो आपका number PAN card Aadhaar card से लिंक है और लोन आपने लिया है तो सिबिल भी आपका उसी से जनरेट हो रहा है। तो कभी-कभी टेक्निकल इशू कारण सिस्टम की वजह से आपका कार्ड डिक्लाइन हो जाता है और उसको बैंक रिव्यू अगर आपका हो पाए तो ठीक, अगर नहीं हुआ दूसरे नंबर से करते हो तो बैंक उसे दे-, देखता है कि सेम एप्लीकेशन आपका अलग नाम से जाएगा बट रहेगा तो वही चीज़ें। तो आप लोग ये काम करो, कार्ड आपका अप्रूव हो सकता है। अगर आपको फ्लिपकार्ट में अप्लाई कर, करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो फ्लिपकार्ट में पे लेटर आप ट्रैक करते रहो, आपका लिंक आता है, ट्रैक करते रहो, रिफ्रेश करते रहो, आपको जरूर अप्लाई करने का ऑप्शन आ जाएगा। यकीन मानिए ये तरीका। अगर आपको यहाँ से अप्लाई करने का ऑप्शन <clears throat> आ गया है, फिर चला भी गया है, तो आप बैंक में जाइए, किसी अदर बैंक का कार्ड आपके पास है तो कार्ड टू कार्ड बेस पे अप्लाई कर लीजिए। मेरे साथ भी सेम कहानी हुआ था, मेरे फ्लिपकार्ट में शो नहीं, शो करके चला गया, मैंने बैंक में गया, कोटक महिंद्रा बैंक कार्ड लेके कार्ड टू कार्ड अप्लाई कर दिया, इसकी लिमिट मुझे मिल गई, अप्रूव हो गया, आ भी गया। एक काम कीजिए, आपको कार्ड हंड्रेड परसेंट मिलेगा डिक्लाइन होने के बाद, बट इतना याद रखना सिबिल पे आपके कुछ इफेक्ट पड़ेगा। अगर आपको सिबिल पूरा एकदम बचा के चलना है तो ट्राई मत करना, कुछ पॉइंट आपको डाउन करवाना है तो आप ये काम जरूर कर लेना। जो सच्चाई आपको बता दूं पहले, वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना, मन में कोई भी सवाल तो कमेंट कर देना। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।